यो तार जुना गर्म उस कारे को खेते हैं जिसके साथ फल की आशा जुड़ी अनुष्य जब भी दुख की संपत्ती रशंसा की आशा रख कर कोई कारे करता है तो वो उस कारे के फल से बंद जाता है जब किसी कर्म को फल की आशा से किया जाए तो उसे सकाम कर्म योग खेते हैं और जब किसी कर्म को बिना किसी फल की आशा से किया जाए उसे निशकाम कर्म योग खेते हैं किसी कारण से उसे बार बार जन्म लेना पड़ता है वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है वास्तव में मनुष्य को कोई कर्म नहीं बांधता उस कर्म से जुड़ी आशाएं उसे बांधती है वो कैसे मान? यदि तुम्हें विजय होने की आशाएं तो पाराज़ित होने पर तुम्हें भीशन दुख होगा और वो दुख तुमसे कोई अन्यकारे करवाएगा जिसके लिए तुम्हें दूसरा जन्म लेना पड़ेगा और यदि तुम विजय होएं तो तुम्हारा हंकार बड़ेगा और वो हंकार तुम्हें विश्व विजे के लिए प्रेरिद करेगा तुमसे हत्याय करवाएगा और उसका पाफ तुम्हें बांधेगा विचार करो यदि तुम्हें इस युद्ध में ना विजे का मोह और ना पराजय का भय तो इस युद्ध के अंत में तुम्हें सुख प्राप्थ होगा या दुख प्राप्थ होगा ना सुख माधव और ना ही दुख अर्था तुम्हारा सुख दुख अताशा निराशा अहंकार युद्ध के कारण नहीं है युद्ध के साथ तुमने जो आशाय बांधी हुई है उसके कारण है क्या ये सत्ते नहीं है पाड़ सुख दुखे समेक रित्वा लाभा लाभो जया जयो सतो युद्धाय युज्यस्व नेवं पाप मवाप्स्यसी अर्थात सुख दुख को समान मानकर लाभ आनी जय पराजे का विचार किये बिना यदि तुम युद्ध करोगे कौन तै तो तुम पाप के भागी नहीं बनोगे इसी को कर्म योग कहते हैं जो सांखे का ज्यान प्राप्त कर लेता है वो ये जान लेता है कि वो शरीर नहीं केवल एक आत्मा है शरीर के भोग और अनुभव तो केवल मृत्यू तक है अर्थात वास्तविक नहीं केवल माया है उसके लिए कर्म योगी बनना सरल हो जाता परन्तु माधव यदि कारें से बंधन निश्चित है तो क्या संसार का त्याग करके सन्यास लेना उच्चत नहीं इसी विचार का परिणाम है कि आज ये युद्ध हो रहा है बार्थ विचार करो जब सत्वगुण से भरे धर्म को जानने वाले लोग कर्मों का त्याग करते तब अधर्म से भरे लोग भी संसार को चलाते यदि महामहीम ने संसार का त्याग ना किया होता तो आज अधर्म इतना बढ़ता ही ने और तुम्हारे पिता ने यदि सन्यास ना लिया होता तो आज प्राता युधिश्चर सुख से राज कर रहे होते और अपनी प्रजा को न्याए और धर्म का ज्यान दे रहे होते किन्तु दुखताएक बात तो ये है बार्त कि सत्वगुण से भरे मनुष्य ही संसार को लाब दे सकते किन्तु वो ही सन्यास का विचार करते जैसे जल तो भाब बन कर उड़ जाता और कीचड कीचड वही पड़ा रहता वैसे सत्वगुणी सज्जन लोग तो संसार का त्याग कर देते और तमस से भरे अधर्मी लोग संसार में कार्रे करते इसी कारण से संसार में पाप और अधर्म बढ़ता किन्तु कर्मयोग इस विचित्र स्थिती से सारे संसार का रक्षन करता कर्मयोगी फल की आशा का त्याग करता है किन्तु कर्मों का त्याग नहीं करता वो इसी संसार में रहता है सन्यासी की भाथी सारे कारे करता है किन्तु उनमें लिप्त नहीं होता कर्म योगी अपनी संतानों से, स्वजनों से, अपनी प्रजा से कोई अपेक्षा या आशा नहीं रखता स्वयम उसे सन्यास का लाप होता, किन्तु समाज को संसारी की भाती लाप देता मनुष्य अपनी संतानों के सुख के लिए श्रम करता है मादब मनुष्य अपनी संतानों के लिए जो भी करता है वो व्यपार है या प्रेम पार प्रेम माधा तो फिर अपने कारियों के प्रती फल की एक्षा क्यों पार प्विश्चे का लाब तो व्यपार में देखा जाता है प्रेम ने नहीं जो मनुष्य अपनी संतानों का चरित्र निर्माण उचित रूप से करता है संतानों को प्रेम और धर्म के संसकार देता है उसकी संताने भी मनुष्य को प्रेम और सुरक्षा अवश्य देती संतानों के कर्म, स्वजनों के वहवार उनके कर्म है पार और जब उनके कर्मों पर हमारा कोई अधिकार नहीं होता तो उनसे आशाएं और अपेक्षाएं रखने का क्या प्रयोज है यदि गहन विचार करोगे पार्थ तो शीगरी ही ये जान लोगे कि जीवन में ऐसा कोई कारे नहीं है जिसके साथ आशाएं और अपेक्षाएं जोड़ना अनिवारे हो जब स्रिष्टी ही परमात्मा है और मनुष्य स्वैं परमात्मा का अंच है तो सारे कारे परमात्मा ही करते मनुष्य स्वैं कुछ नहीं करता यही कर्मयोग का मूल से धान थैपार कुम्हें भी कर्म-योगी बनकर ये युद करना आवश्चक है पाः त्रे गुणिहा, विश्या, वेधा निस्त्रे गुणियों भवार जना निर्दवंद्वो नित्यस्तत्वस्थो निर्योग, शेम, आत्मवाः तीन गुणों का त्याग करके निर्गुण बन जाओ पार इस द्वंध से मुक्ष हो जाओ सदा सत्व और आथ परमात्मा में बुद्धी लगाकर करतव्वे का वहन करते रहो कुछ प्राप्त करने की एक्षा और कुछ प्राप्त किये हुए का रक्षन करने का विचार ज्याग दो पार और अपनी आत्मा को स्वतंत्र करने कर्मन्य वाधिकार अस्ते मा फलेशू कदाचना मा कर्मफल हे तुर्भू मा थे संगोस्त्व कर्मनी तुम्हारा अधिकार तो केवल कर्म करने का है फल तो ईश्वर के हाथ में इसलिए ना कर्म से भागना उचित है और ना ही कर्म के फल की आशा रखना उचित है मा थे संगोस्त्व करवड़ी जो फल का त्याग करते पर उन्तु कर्म का त्याग ना करे ऐसे कर्म योगी को कैसे जाना जा सकता है माधा विश्याविनी वर्तन ते निरहा रस्यदेहिना रसवर्जम रसोप्यस्याए परम द्रिश्टवा निव वर्तते तुनो पार्ग जो स्वाद से छूपने के लिए भोजन का ही त्याग कर देता है बास्तब में उसके मन से स्वाद की लालसा कभी जाती ही नहीं उसे दोहरी हानी होती एक तो वो निर्बल हो जाता है जिसके कारण परमात्मा को प्राप्त करने का जो प्रैत्न निवारे उसे वो नहीं कर बाता और दूसरा, तदा ही उसका मन स्वात की लालसा से भरा रहता है। इसलिए भोजन का त्याक करने से उत्तम हैं, स्वात की लालसा का ही त्याक कर दिया जाए। कर्म योगी अपने मन की सारी लालसाओं को खीच लेता है। जीवन को कर्तव्य मानकर कारे अवश्य करता है। कि इन तु उन कारें से जुड़ता नहीं। और बात, जो विक्ति अपने कारें से आशाएं और इच्छा नहीं रखता। उसी के कारे पून होते हैं। एक असफलता से दुखी होकर जिसका मन डोलता नहीं। एक सफलता से आनन्दित होकर जो स्वयम को स्तर्व श्रेष्ट नहीं मानता। ऐसे ही विक्ति को कर्म योगी खहते हैं। और ऐसा विक्ति जीवन में बार बार सफल होता है। ज्यायतो विश्यान पुन्सह संगस्तेशु पजायते। संगात संजायते कामा कामात द्रोधो भिजायते। प्रोधात भवती सम्मोहं, सम्मोहात स्मृती विभ्रमं, स्मृती प्रिंशात बुद्धी नाशो, बुद्धी नाशात प्रणश्यती. भलकी आशा से कामना प्रकट होती है, और कामना का तो स्वभाव है, असंतुष्ट रहना. असंतोष्ट से क्रोध उत्पन होता, और क्रोध से मुख जनता. मुख के कारण विख्टी, आचार और वहवार का ज्यान ही भूल जाता. ज्यान के जाने से बुद्धी चली जाती, अनुचित प्रकार के कारे होने लगते, और समाज ऐसे विख्टी का शक्त्रू बन जाता, और अन्त में ऐसे मनुष्चिक, पूर्ण सा पतन हो जाता. जैसे भ्राता दुर्योधन, उनके सेनापती महामहीम, उनके ही शक्त्रू हैं, और तुम्हें विजे का आशिरबात दिया. पार्त, कर्म योग, प्रम विद्या का दूसरा चरण, परमात्मा में अपनी बुद्धी स्थिर करो, स्वेम को आत्मा जानो, मिथ्या बंधनों से मुक्थ हो जाओ, पर्फल की आशा का त्याग करके, केवल कर्म करते रहाएं.